एक बार पुनः स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल Hindi Sanmarg में। आज हम वाटिका कक्षा 6 पाठ 11 साइगा के ग्रह पर इसके लिखित एवं मौखिक प्रश्नोत्तर करेंगे तथा इसका पुस्तक कार्य भी करेंगे। तो कृपया हमारी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए बिना किसी देरी के मौखिक प्रश्नोत्तर करते हैं। पहला मौखिक प्रश्न उत्तर है, लड़की की उम्र कितनी थी? तो उत्तर हो जाएगा, लड़की की उम्र बारह तेरह वर्ष थी। दूसरा देखिए, लड़का कैसे शहर की कामना कर रहा था? तो उत्तर हो जाएगा, लड़का ऐसे शहर की कामना कर रहा था जहाँ इतना प्रदूषण न हो। फिर से देखिए, लड़का ऐसे शहर की कामना कर रहा था जहाँ इतना प्रदूषण न हो। तीसरा देखिए, लड़की ने अपना नाम क्या बताया? तो उत्तर हो जाएगा, लड़की ने अपना नाम साइगा बताया। लास्ट मौखिक प्रश्न देखिए, खाने की प्लेट में गोलियाँ रखी हुई थी। तो उत्तर हो जाएगा, खाने की प्लेट में सुनहरी, लाल, नीली और हरी गोलियाँ रखी हुई थी। देखिए इसका उत्तर यहाँ पे है, ये प्लेट में सुनहरी, लाल, नीली और हरी गोलियाँ रखी हुई थी। सही उत्तर पर सही का निशान लगाएँ। पहला प्रश्न देखिए, लट्टू कैसी आकृति वास्तव में क्या थी? लट्टू जैसी आकृति वास्तव में क्या थी? धरती, कालयान या ग्रह? तो उत्तर हो जाएगा कालयान। दूसरा देखिए, साइगा के ग्रह पर हवा कैसी थी? स्वच्छ, ताजी, सुगंधित, स्वच्छ, ताजी और सुगंधित। तो सभी प्रकार की हवाएँ थी वहां पर, स्वच्छ, ताजी और सुगंधित। हाँ या नहीं में उत्तर। पहला प्रश्न देखिए, पृथ्वी के मानव ने ही साइगा के ग्रह को आबाद किया था। उत्तर हो जाएगा हाँ। दूसरा देखिए, साइगा मानव और मशीन का मिला जुला रूप थी। तो उत्तर हो जाएगा हाँ। गह देखिए, इकबाल ने स्पेस फोन साइगा को दे दिया। उत्तर हो जाएगा नहीं। अब देखिए, गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए।
पृथ्वी पर प्रदूषण की वजह से ग्लोबल वार्म, वार्मिंग बढ़ती जा रही थी। जब मानव सभ्यता का विनाश होने को था, तब मानव ने अपनी दूसरी दुनिया बसाने की ठान ली। प्रकाश की गति से चलने वाले अंतरिक्ष यान बनाने के बाद वह मंदाकिनियों का टोह लेने निकल पड़ा। फिर ऐसे ग्रहों पर जाकर बस गया जहाँ जीवन फल फूल सके। उन्हीं में से एक हमारा यह ग्रह है, साइगा ने कहा। तो पहला प्रश्न देखिए, धरती पर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने का क्या कारण था? तो उत्तर हो जाएगा, धरती पर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने का कारण प्रदूषण है। दूसरा देखिए, मानव ने कब दूसरी दुनिया बनाने की ठानी? उत्तर हो जाएगा, जब मानव सभ्यता का विनाश होने को था तब मानव ने अपनी दूसरी दुनिया बसाने की ठानी। तीसरा देखिए, मानव ने किस प्रकार का अंतरिक्ष यान बनाया? उत्तर हो जाएगा, मानव ने प्रकाश की गति से चलने वाला अंतरिक्ष यान बनाया। गद्यांश का अंतिम प्रश्न देखिए, मानव किस प्रकार के ग्रहों पर जाकर बस गया था? उत्तर हो जाएगा, मानव ऐसे ग्रहों पर जाकर बस गया था जहाँ जीवन फल फूल सके। उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है, हवाई कार से ग्रह कैसा दिखाई दे रहा था? तो उत्तर हो जाएगा, हवाई कार से ग्रह बहुत सुंदर लग रहा था। गुलाबी आकाश की पृष्ठभूमि में नीचे कांच सी चमकती सड़कें बेहद सुंदर लग रही थी। विचित्र आकार प्रकार के वृक्ष थे जिन पर लटके फल रंगीन जुगनुओं की तरह चमक रहे थे। दूसरा प्रश्न देखिए, साइगा के ग्रह को धरती माँ की बड़ी बहन क्यों कहा गया? उत्तर हो जाएगा, साइगा के ग्रह को धरती माँ की बड़ी बहन इसलिए कहा गया है क्योंकि साइगा का ग्रह पाँच सौ इक्यासी सी पृथ्वी से आकार में डेढ़ गुना बड़ा और पाँच गुना भारी है। इसे पृथ्वी के मानव ने ही आबाद किया था, इसलिए साइगा ग्रह को धरती की बहन कहा जाता है। तीसरा प्रश्न देखिए, साइगा का ग्रह पृथ्वी के ग्रह से कैसे भिन्न था? उत्तर हो जाएगा, साइगा का ग्रह पृथ्वी ग्रह से बहुत अलग था। साइगा के ग्रह का आकार पृथ्वी के ग्रह से बहुत बड़ा था। वह शांत एवं प्रदूषण मुक्त था। वायु बहुत ही स्वच्छ, ताजी और मोहक सुगंध से भरी थी।
अंतिम प्रश्न देखिए, दुकानों में किस प्रकार का अनोखा सामान भरा हुआ था? तो उत्तर हो जाएगा, दुकान में तरह तरह का सामान भरा हुआ था। एक अनोखा चश्मा था, उसे पहनते ही सामने वाले के मस्तिष्क में उठती विचार तरंगे पढ़कर उसके मन की बात समझी जा सकती थी और ऐसे रंगीन तकिए थे जिन पर सिर रखकर सुंदर और सुहाने सपने आते थे। ये कुछ कठिन शब्द हैं, इनको बार बार सुने और लिखने का अभ्यास करें। शोरगुल, तकलीफ, प्रदूषण, टेलीपैथी, आदेशात्मक, मनःस्थिति, परिस्थितियाँ, संग्रहालय। देखिए, सोचो और बताओ, मानव होने का वास्तविक अर्थ क्या है? तो मानव अन्य जीवों से अलग है, क्योंकि उसमें बुद्धि और सोचने, समझने की शक्ति होती है। मानव वही है जो अपनी बुद्धि के बल पर धरती को स्वर्ग बना दे। इसके लिए आवश्यक है सबसे प्रेम और अपनापन रखना। इस प्रकार मानव होने का अर्थ है सबसे दोस्ती और प्रेम करना है। भाषा बहुत देखिए, दिए गए संज्ञा शब्दों के लिए प्रयुक्त विशेषण पाठ से ढूंढकर लिखिए। भूरी आँखें। उसी प्रकार जो आसमान है उसका विशेषण हो जाएगा नीला। स्वर कर्कश या मधुर स्वर भी लिख सकते हैं। पत्थर विशाल, प्रकाश दूधिया। ये जो विशेषण दिए गए हैं ये पाठ के अनुसार लिखे गए हैं, अन्य विशेषण भी यहाँ पर आ सकते हैं। बाल घने घुंघराले। जो शब्द संज्ञा तथा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। यहाँ पे जो ये दिए गए हैं संज्ञा और सर्वनाम शब्द, उनकी विशेषता बताते हैं विशेषण शब्द। दिए गए विशेषण शब्दों के लिए प्रयुक्त संज्ञा शब्द पाठ से छांट कर लिखिए। अब की बार विशेषण शब्द दिए गए हैं, संज्ञा शब्द लिखने हैं। अलौकिक अनुभव, रंग बिरंगी रोशनियां, दूधिया चांदनी, विशाल कक्ष, ऊंची छत, आदमकद मूर्तियां।
तीसरा प्रश्न देखिए, विशेषण शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्द प्रिविशेषण कहलाते हैं, जैसे मधुर, अजनबी स्वर। परिविशेषण वाले चार वाक्य पाठ से छांट कर लिखिए। तो देखिए प्रिविशेषण वाले पहला वाक्य है, सड़कें बेहद सुंदर लग रही थी। तो यहाँ पर प्रिविशेषण हो जाएगा बेहद और सुंदर हो जाएगा विशेषण। दूसरा देखिए, तुम्हारी आंखें तो बड़ी लाल है, तो यहाँ लाल शब्द विशेषण है और बड़ी शब्द हो जाएगा प्रिविशेषण। तीसरा देखिए, यह एक विशाल कक्ष है, विशाल विशेषण और एक प्रिविशेषण। यह एक सुंदर लड़की थी, सुंदर विशेषण हो जाएगा और प्रिविशेषण हो जाएगा एक। अगला देखिए, वचन बदलकर लिखिए। वह बारह तेरह वर्ष की सुंदर लड़की थी, वाक्य हो जाएगा वे बारह तेरह वर्ष की सुंदर लड़कियां थी। दूसरा देखिए, छत पर लट्टू जैसी आकृति प्रकट हो गई, छतों पर लट्टू जैसी आकृतियां प्रकट हो गई। यह बात मैंने अखबार में पढ़ी थी, वचन परिवर्तित हो जाएगा यह ये बातें मैंने अखबार में पढ़ी थी। यह देखिए, बात करते करते वह संग्रहालय से बाहर आ गया, उत्तर हो जाएगा बातें करते करते वह संग्रहालय से बाहर आ गए। वाक्य में प्रयुक्त कारकों का प्रयोग करते हुए अन्य वाक्य बनाएं, इसको छात्र स्वयं करें। अंतिम प्रश्न देखिए, पुनरुक्त शब्द बनाएं। पुनरुक्त शब्द यानी पुनः आने वाले शब्द पुनरुक्त शब्द कहलाते हैं। आते आते, करते करते, गोल गोल, धीरे धीरे, बड़ी बड़ी, तरह तरह। तो आज हमने कक्षा छः पाठ ग्यारह साइगा के ग्रह पर इसके मौखिक एवं लिखित प्रश्नोत्तर किए। कृपया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा सब्सक्राइब करें ताकि ये अध्ययन लगातार यूं ही जारी रह सके। वीडियो देखने वालों की संख्या अधिक होती है जबकि लाइक करने वालों की संख्या कम होती है तथा सब्सक्राइब करने वालों की संख्या भी बहुत कम है। कृपया अपना सहयोग दें और अध्ययन यूं ही जारी रख रखें। धन्यवाद।